हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल एनी एग्जाम में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Chandigarh CTU driver and conductor के लिए जनरल नॉलेज का, यानी कि जिसका आपका जिसमें से 15 क्वेश्चन आने, आपको पता है कि जनरल नॉलेज से आपके पास 15 क्वेश्चन यहाँ पर आने वाले हैं, तो उसके लिए Practice Set 1 है। तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चंडीगढ़ सीटीयू की बेहतरीन प्रिपरेशन के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर देखते हैं। तो अगर हम सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं, तो सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन में यहाँ पर बोला गया है कि poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है। कि कौन सी पुस्तक की बात हो रही है? Poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है कि किस राजवंश के शासक ने सबसे पहले अपनी राजधानी दिल्ली में स्थापित की थी? तो कौन सा राज्य, किस राजवंश, राजवंश का नाम बताना है, किस राजवंश के शासक ने सबसे पहले अपनी अपनी राजधानी जो थी दिल्ली में स्थापित की थी, वो कौन थे? ऑप्शन नंबर डी, तोमर वंश। तो तोमर वंश जो थे उन्होंने अपनी सबसे तोमर वंश के जो शासक थे उन्होंने पहली बार अपनी राजधानी जो थी वो दिल्ली में स्थापित की थी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कहता है कि कन्हेरी गुफाएं कहाँ हैं? कौन सी गुफाएं? कन्हेरी गुफाएं। तो कन्हेरी गुफाएं कहाँ पर हैं? मद्रास, मुंबई, त्रिवेंद्रम या भुवनेश्वर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, मुंबई में है। कौन सी? कन्हेरी गुफाएं। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहे हैं कि भारत में कर्क रेखा निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती? तो कर्क रेखा है जो है भारत में, यानी कि कर्क रेखा यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो होती है वो कौन से राज्य से नहीं गुजरती है, वो आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम या फिर मेघालय। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? ऑप्शन नंबर डी मेघालय हो जाएगा। मेघालय से कर्क रेखा जो है वो नहीं गुजरती। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहे हैं कि भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के बाद मद्रास राज्य का नाम बदलकर तमिलनाडु कब रखा गया था? तो भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के बाद मद्रास राज्य का नाम जो था बदलकर तमिलनाडु कब रखा गया था? तो ये रखा गया था आपका ऑप्शन नंबर ए 1969 में। तो 1969 में भाषाई आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के बाद मद्रास का नाम बदलकर तमिलनाडु रख दिया गया था। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है कि भारत के भीतर हरित क्रांति ने कृषि उत्पादन में वृद्धि की, विशेष रूप से डैश में। कहाँ कहाँ पर ये जो थी वृद्धि हुई थी? तो आपके तीन स्टेट थे, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी, एक तो हरियाणा, दूसरा पंजाब और तीसरा उत्तर प्रदेश में विशेष रूप से ये वृद्धि हुई थी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी भारत में है? तो भारत में कौन सा ज्वालामुखी है? माउंट एंटना, माउंट फूजी, काकराटोआ या फिर बैरन द्वीप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बैरन द्वीप, यानी कि बैरन आइलैंड जो है is an island located in the Andaman sea में है, ठीक है ना। कहाँ पर है? अंडमान सी में है और ये एक एक्टिव वोल्केनो है, ठीक है ना। और ये क्या है? एक एक्टिव वोल्केनो है, यानी कि जिंदा ज्वालामुखी है ये। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, अगले क्वेश्चन में कहता है कि फ़ारेनहाइट मापने में जल का हिमांक कितना होता है। कह रहा है कि which what is the freezing point of water in Fahrenheit scale. तो फ़ारेनहाइट में जल का हिमांक यानी कि जमने का जो होता है वो कितना होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट। यानी कि अगर हम ऐसा बोल सकते हैं कि बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस के, ठीक है ना। तो बत्तीस डिग्री फ़ारेनहाइट बराबर होता है जीरो डिग्री सेल्सियस की, क्योंकि इस पे पानी क्या है जम जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है कि केंद्र शासित प्रदेशों में घटती जनसंख्या घनत्व का सही क्रम कौन सा है। तो केंद्र शासित प्रदेशों में घटती जनसंख्या का घनत्व घनत्व का सही क्रम कौन सा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर बी दिल्ली। सबसे ज़्यादा घनत्व दिल्ली का है, फिर चंडीगढ़ का है, फिर पौंडीचेरी का है, देन दमन एंड दीव का है। तो सही क्रम ये है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल आपातकाल के दौरान स्वतः समाप्त नहीं होता। तो कौन सा मौलिक अधिकार है जो इमरजेंसी के वक्त जो है वो ऑटोमेटिकली जो है वो अबॉलिश नहीं होता, तो कौन सा है? अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21, यानी कि बी और सी दोनों अनुच्छेद, यानी कि आर्टिकल 20 और 21, ये दोनों क्या है अबॉलिश नहीं होते कब? इमरजेंसी के वक्त। ठीक है, आपका जो आर्टिकल 20 है वो क्या करता है, protection in respect of conviction, और आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ जो है ये नेशनल इमरजेंसी के वक्त जो है वो खत्म नहीं होते। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। कहता है कि भारत के योजना आयोग को प्रतिस्थापित किसने किया, क्या किया गया है, ठीक है ना, किसने नहीं, भारत के योजना आयोग की को प्रतिस्थापित किया गया है वित्त आयोग द्वारा, भारतीय योजना आयोग द्वारा, नीति आयोग द्वारा या नीति पैनल द्वारा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी नीति आयोग द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगले क्वेश्चन में कहता है कि भारत के संविधान में संघीय शब्द का उपयोग डैश में किया गया है। तो भारत के संविधान में जो संघीय शब्द का उपयोग डैश में किया जाता है, in the constitution of India the word federal is used in, कहाँ पर किया गया है? प्रस्तावना में, भाग तीन में, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में या कहीं नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कहीं नहीं, इसका यूज कहीं नहीं किया गया है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष कर नहीं है, ठीक है ना। कहता है कि निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट टैक्स नहीं है, आयकर, संपत्ति कर, उपहार कर या वस्तु एवं सेवा कर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वस्तु एंड सेवा कर, जीएसटी एक प्रत्यक्ष यानी कि आपका एक डायरेक्ट जो है टैक्स नहीं है। आगे बात करते हैं कि भारत का सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट कौन सा है। तो भारत का सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट है आपके पास option number A Beighton cup. Beighton cup जो है वो भारत का सबसे पुराना हॉकी टूर्नामेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। कहता है कि बामिनिया छऊ नृत्य महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा आयोजित किया जाता है? कौन सा बामनिया छऊ नृत्य महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है आपके पास ऑप्शन नंबर डी पश्चिम बंगाल के द्वारा इसे आयोजित किया जाता है।
अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं, कहता है कि पहला विश्व हिंदी दिवस किस वर्ष मनाया गया? कौन सा? In which year the first world Hindi day was celebrated. पहला विश्व हिंदी दिवस वर्ष कब मनाया गया था? तो ये मनाया गया था आपका ऑप्शन नंबर डी 2006 में इसे मनाया गया था। अगले क्वेश्चन में आता है, कहता है कि फ्यूज तार निम्नलिखित में से किन पदार्थों से बनी मिश्र धातु है? कौन सी? फ्यूज वायर, जो फ्यूज वायर होती है जिसे आप फ्यूज लगाते हो तो वो किस से बनी होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर थर्ड, टिन और सीसा से। टिन और सीसा मतलब होता है टिन और लेड से ये बनी होती है। कौन सी? Fuse wire. Option number C correct हो जाएगा। आगे बात करते हैं, कह रहा है कि भारत के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी आपका ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ तिरानवे में। उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ तिरानवे में यानी कि 1993 में राष्ट्रीय मानवाधिकार, राष्ट्रीय मानवाधिकार यानी कि नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन की जो थी वो स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। और एक ऐसी है बॉडी है, एक स्टैचुरी बॉडी है ये, ठीक है ना। ये कौन सी बॉडी है? ये स्टैचुरी बॉडी है और ये 12 अक्टूबर, अगर आपसे डेट पूछेगा तो वो 12 अक्टूबर थी, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और दोस्तों अगर आप लाइव क्लासेस चाहते हैं, ठीक है ना, कि हम लाइव क्लासेस लें, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है ना। हम आपको बोलते हैं कि आप कमेंट नहीं करते, प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा और एक बार लाइक बटन को ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपका लाइक बटन काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, थोड़ा सपोर्ट हमें कीजिए। और लाइव क्लास अगर हम आपकी, अगर आप चाहते हैं कि हम लाइव क्लास में आपके ये जीके क्वेश्चंस करवाएं या मैथ करवाएं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। अगर रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो हम आगे आपके लिए लाइव क्लासेस यहाँ पर लेके आएंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कहता है कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो वो है option number B Bharat Ratna, Bharat का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है कि बोर्नियो, जावा और सुमात्रा निम्नलिखित में से किस द्वीप समूह में के द्वीप हैं? कौन सी? बोर्नियो, जावा और सुमात्रा किस द्वीप समूह के द्वीप है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपके पास ऑप्शन नंबर ए इंडोनेशिया। तो ये जो है आपके पास बोर्निया, जावा और सुमात्रा किसके? इंडोनेशिया द्वीप समूह के क्या है? द्वीप है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये थे हमारे पास आज की वीडियो के जीके के या जनरल बिहेवियर के आपके पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और इसी तरह के क्वेश्चन भी आपके पास एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा इसी तरह की मोर इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। और लाइव सेशन पे आप ज़रूर बताइएगा कि अगर हम आपको चाहते हैं कि हम आपके लिए लाइव सेशन लेके आएँ तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं इसी तरह की और वीडियो के साथ, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you, thank you very much.